bjp ने जारी किया हरियाणा में संकल्प पत्र।
हम तो हरियाणा की सेवा नॉन स्टॉप कर रहे हैं, लेकिन इसको नॉन स्टॉप रखने में बहुत बड़ी जिम्मेवारी आपको निभानी है और आपको संकल्प को पूरा करना है।
bjp के संकल्प पत्र ने हरियाणा में बढ़ाई कांग्रेस की टेंशन।
कि जो कहा था वो किया है, जो नहीं कहा था वो भी करके दिया है, और जो कहेंगे वो पूरा करके देंगे, ये इस बात की गारंटी है।
कांग्रेस के खोखले गारंटी पर भारी पड़ेगा bjp का संकल्प पत्र।
हरियाणा का दो हज़ार चौदह में पर कैपिटा इनकम एक लाख सैंतीस हजार थी। आज हरियाणा की पर कैपिटा इनकम तीन लाख रुपए है।
bjp के बीस संकल्प से हरियाणा कांग्रेस में मची खलबली।
जो बिजली चौबीस घंटे गांव में आने की बात थी, दो हज़ार चौदह में पत्रकार बंधु नोट कर लें, हरियाणा में पांच सौ अड़तीस गांव में चौबीस घंटे बिजली थी।
हरियाणा विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए कांग्रेस के बाद अब bjp ने भी अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया है। बता दें कि रोहतक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jpnadda ने संकल्प पत्र जारी किया है। दरअसल रोहतक में आयोजित समारोह में कार्यवाहक सी एम नायब सिंह सैनी सहित अन्य नेता भी मौजूद रहे। दरअसल आपको बता दें कि bjp के संकल्प पत्र के मुताबिक प्रदेश की सभी महिलाओं को bjp लाडली लक्ष्मी योजना के तहत इक्कीस सौ रुपए महीना देगी। इसके अलावा दो लाख लोगों को रोजगार और हरियाणा के अग्निवीरों को सरकारी नौकरी में दस फीसदी आरक्षण भी देगी। बता दें कि कांग्रेस के मुकाबले bjp ने कुल बीस वादे प्रदेश की जनता से किए हैं, जबकि कांग्रेस ने मात्र सात वादे किए थे। अब जिस तरीके से bjp और कांग्रेस दोनों ने अपने अपने घोषणा पत्र को रिलीज कर दिया है, तो अब जनता काफी हद तक कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि वो bjp के घोषणा पत्र में ज्यादा इंटरेस्ट नजर आ रही है, क्योंकि यहां पर bjp ने बीस ऐसे संकल्प जनता से किए हैं और वहीं अगर हम कांग्रेस के गारंटी पत्र की बात करें तो जनता कांग्रेस के इस गारंटी पत्र को ये कह रही है कि एक बार फिर से कांग्रेस ने जनता को छलने के लिए गारंटी पत्र के जरिए सात वादे लोगों से किए हैं। जिस तरीके से उन्होंने कर्नाटका में किए, हिमाचल में किए, और आज हिमाचल और कर्नाटका की क्या स्थिति है ये किसी से छिपी नहीं है। ऐसे में जनता खुल करके सामने आ रही है और ये कह रही है कि हरियाणा में वो कांग्रेस के इन सात गारंटी पर विश्वास नहीं करने वाली, बल्कि उन्हें bjp के संकल्प पत्र में ज्यादा यकीन है। ऐसे में कहा यह जा रहा है कि हरियाणा के चुनावी दंगल में कहीं ना कहीं bjp का संकल्प पत्र कांग्रेस के गारंटी पत्र पर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में यहां पर विस्तार से जानते हैं कि आखिर bjp ने अपने बीस संकल्प क्या जनता से किए हैं। दरअसल यहां पर bjp ने पहला वादा तो ये किया है कि सभी महिलाओं को लाडो लक्ष्मी योजना के तहत हर महीने दो हजार एक सौ रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा I am T Kharkhoda की तर्ज पर दस औद्योगिक शहरों का निर्माण, प्रति शहर पचास हजार स्थानीय युवाओं को नौकरी देने के लिए उद्यमियों को विशेष प्रोत्साहन भी। इसके अलावा चिरायु आयुष्मान योजना के तहत प्रत्येक परिवार को दस लाख तक का मुफ्त इलाज और परिवार के सत्तर वर्ष से अधिक प्रत्येक बुजुर्ग को अलग से पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज की सुविधा भी दी जाएगी। यानी कि यहाँ पर हेल्थ का भी ध्यान bjp रख रही है। इसके अलावा चौबीस फसलों को घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एम एस पी पर खरीद, एम एस पी को लेकर के भी बड़ी मांग किसानों की ओर से की जा रही थी, जिसका सोल्यूशन भी bjp ने अपने संकल्प पत्र के जरिए देने का काम किया। इसके अलावा दो लाख युवाओं को बिना पर्ची बिना खर्ची पक्की सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी वो भी बिना रिश्वत बिना करप्शन के, ये भी अपने आप में एक बड़ी समस्या है जो कि bjp ये कह रही है कि वो ऐसी योजना रखेगी जिससे कि करप्शन और बिना पर्ची बिना खर्ची के लोगों को नौकरियां मिल सके। इसके अलावा पांच लाख युवाओं के लिए अन्य रोजगार के अवसर एवं नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन योजना के मासिक स्टाइपेंड भी दिए जाएंगे। इसके अलावा शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में पांच लाख आवास। अगर अगली योजना की बात करें तो सरकारी हॉस्पिटल्स में डायलिसिस तथा अन्य सभी हॉस्पिटल्स में डायग्नोसिस मुफ्त में, हर जिले में ओलंपिक खेलों की नर्सरी, हर घर गृहिणी योजना के तहत पाँच सौ में सिलेंडर, अवल बालिका योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्र में कॉलेज जाने वाली प्रत्येक छात्रा को स्कूटर दिया जाएगा। इसके अलावा हर हरियाणवी अग्निवीर को सरकारी नौकरी की गारंटी। इसके अलावा भारत सरकार के सहयोग से के एम पी के ऑर्टिबल रेल कॉरिडोर का निर्माण एवं नई वंदे भारत ट्रेनों की शुरुआत की जाएगी। साथ ही भारत सरकार के सहयोग से विभिन्न रैपिड रेल सेवाओं एवं फरीदाबाद से गुरुग्राम के बीच इंटरसिटी एक्सप्रेस मेट्रो सेवा की शुरुआत की जाएगी। साथ ही छोटी पिछड़ी समाज की जातियों जो कि छत्तीस बिरादरियों के लिए पर्याप्त बजट के साथ अलग अलग कल्याण बोर्ड गठित किए जाएंगे। इसके अलावा डी ए और पेंशनों को जोड़ने वाली साइंटिफिक फॉर्मूले के आधार पर सभी सामाजिक मासिक पेंशनों में वृद्धि की जाएगी। साथ ही भारत के किसी भी सरकारी कॉलेज से मेडिकल और इंजीनियरिंग पढ़ाई करने वाले ओ बी सी एवं एस एस सी जातियों के हरियाणा के विद्यार्थियों को पूर्ण स्कॉलरशिप दिया जाएगा। साथ ही सभी ओ बी सी वर्ग के उद्यमियों की मुद्रा योजना के अतिरिक्त पच्चीस लाख रुपए तक के ऋण की गारंटी हरियाणा राज्य सरकार उठाएगी। इसके अलावा हरियाणा के वैश्विक शिक्षा का केंद्र बना करके आधुनिक स्किल का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा।
साथ ही जो आखिरी और बीसवां वादा है वो ये कि दक्षिण हरियाणा में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अरावली जंगल सफारी पार्क का निर्माण किया जाएगा। जैसा कि bjp ने अपने संकल्प पत्र में तमाम वर्गों का ध्यान रखा है, फिर चाहे यहाँ पर युवा हो, किसान हो या फिर महिलाएं हो, गृहिणी हो या फिर स्कूल जाने वाली छात्रा हो, तमाम वर्ग विशेष का ध्यान रखते हुए bjp ने अपने संकल्प पत्र के जरिए बीस वादे जनता से किए हैं, जो कि जाहिर तौर पर कांग्रेस के गारंटी पत्र के जो सात वादे हैं, जिसे कि जनता इस वक्त खोखले वादे करार दे रहे हैं, उस पर भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।
हम तो हरियाणा की सेवा नॉन स्टॉप कर रहे हैं, लेकिन इसको नॉन स्टॉप रखने में बहुत बड़ी जिम्मेवारी आपको निभानी है और आपको संकल्प को पूरा करना है। मैं तो आपके सामने रिपोर्ट कार्ड रख दूंगा, मैं आपके सामने जानकारियों के साथ विषयों को रखना चाहूंगा। अभी अभी हमारे, मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि how do you assess the seriousness of the Sankalp Patra. ये सीरियस डॉक्यूमेंट कैसे बनता है? ये सीरियस डॉक्यूमेंट इस बात से बनता है कि जो कहा था वो किया है, जो नहीं कहा था वो भी करके दिया है, और जो कहेंगे वो पूरा करके देंगे, ये इस बात की गारंटी है। और इसीलिए मैं इस रिपोर्ट कार्ड की बात करता हूं और आपको साफ दिखलेगा कि हरियाणा बदला है और फर्क साफ है, क्लैरिटी के साथ है। और जब मैं इसकी चर्चा करता हूं तो पत्रकार बंधुओं से मैं निवेदन करता हूं कि वो मेरे आंकड़े नोट कर लें। हरियाणा का दो हज़ार चौदह में पर कैपिटा इनकम एक लाख सैंतीस हजार थी। आज हरियाणा की पर कैपिटा इनकम तीन लाख रुपए है। इसका मतलब दुगना हो गया पर कैपिटा इनकम। अगर मैं बात करूं एक्सपोर्ट की, तो हरियाणा का एक्सपोर्ट अड़सठ हजार करोड़ रुपए था और आज हरियाणा का एक्सपोर्ट दो पॉइंट दो करोड़ दो पॉइंट पचास लाख है। यानी हरियाणा का एक्सपोर्ट तीन टाइम यानी तीन गुना बढ़ गया। यह भी हमको ध्यान में रखना है। मैं स्वास्थ्य मंत्री भी हूं, आजकल मेरे पास जिम्मेवारी है। मैं आपको बताना चाहता हूं, मनोहर लाल जी जानते हैं, इन्होंने संकल्प ले रखा था हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलेंगे, हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलेंगे। सात मेडिकल कॉलेज होते थे, आज पंद्रह मेडिकल कॉलेज हैं और यह भी दुगना हो गया है, दुगने से ज्यादा हो गया। यह भी आपको ध्यान में रखना।
हमारे मेडिकल कॉलेज की सीट्स सात सौ होती थी, आज मेडिकल कॉलेज की सीट्स दो हज़ार एक सौ पचासी हैं। और जब मैं दो हज़ार एक सौ पचासी बोलता हूं तो यह भी आप ध्यान रखिए कि ये तिगुना हो गया, ट्रिपल ट्रिपल हो गया, यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। जो बिजली चौबीस घंटे गांव में आने की बात थी, दो हज़ार चौदह में पत्रकार बंधु नोट कर लें, हरियाणा में पाँच सौ अड़तीस गांव में चौबीस घंटे बिजली थी और आज अड़सठ हजार गांव में बिजली चौबीस घंटे है। इस बात को भी अट्ठावन हजार गांव में बिजली है, इस बात अट्ठावन सौ सॉरी क्षमा अट्ठावन सौ गांव में बिजली है, इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। उसी तरीके से क्रॉप कंपनसेशन, अब बहुत सी बातें यहां किसान की चर्चा बहुत होती और हमारे घड़ियाली आंसू बहाने वाले नेता कांग्रेस के कोई कम नहीं है, हींग लगे ना फिटकरी, रंग चोखा करने में लगे रहते। ऐसे ऐसे नेता हैं जो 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 किसानों की बात करते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब कांग्रेस की सरकार थी तो क्रॉप का कंपनसेशन वन एक करोड़ एक वन एक हजार एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए दिए गए और भारतीय जनता पार्टी ने क्रॉप के कंपनसेशन में बारह हजार पांच सौ करोड़ रुपए दिए। दस टाइम क्रॉप का कंपनसेशन पे इजाफा हुआ, ये आप ध्यान में रखिए। इसलिए किसानों के हित हित चिंतक जो बनते हैं आंकड़ों में कहां दिखते हैं, ये भी आपको समझ लेना चाहिए। उसी तरीके से क्रॉप डैमेज के जो कंपनसेशन है वह छह हजार प्रति एकड़ था, उसको गुना बढ़ा दिया गया। ये हमारे क्रॉप का कंपनसेशन दिया जा रहा है। इसलिए किसानों के हित चिंतक कौन रहा है, इसका विश्लेषण हमारे पत्रकार बंधु जरूर करें। ओल्ड एज पेंशन दुगनी तिगुनी कर दी गई, एक हजार होती थी आज तीन हजार है। उसी तरीके से एम एस पी जो सिर्फ आठ क्रॉप्स पर मिलती थी, आठ क्रॉप्स, ये किसान के हित चिंतक, ये किसान के हितैषी बरसों से आठ से ज्यादा फसलों पर एम एस पी नहीं देते थे, आजकल एम एस पी की गारंटी मांगने फिर रहे हैं। इनको मैं बताना चाहता हूं कि ये हमारी सरकार थी जिसने आज चौबीस फसलों पर, चौबीस क्रॉप्स पर उसके लिए एम एस पी देना निश्चित किया है और उसको आगे बढ़ाया है। ये बात भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए जो कहा था वो, जो नहीं कहा था वो भी करके दिया है।
मैं यहां आपके सामने बताना चाहता हूं, जिसके बारे में इन्होंने आ, हमारे सैनी साहब ने आपको बता दिया कि हमने सेंट परसेंट अपना दो हज़ार चौदह का और दो हज़ार उन्नीस का मैनिफेस्टो लागू करने के बाद हम आपके सामने हाजिर हुए। ये रिपोर्ट कार्ड की संस्कृति ये किसने सिखाई? मैं पत्रकार बंधुओं से पूछना चाहता हूं, दस साल पहले आपने देखा था किसी नेता को रिपोर्ट कार्ड रखते हुए? दस साल पहले किसी को देखा था आपने कोई आंकड़े रखते हुए? लेकिन आज हम आपके सामने रिपोर्ट कार्ड रख रहे हैं। और इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज हर हर खेत को पानी इस स्कीम के तहत हमने हर एक एग्रीकल्चरल लैंड को आज सिंचित कर दिया है, हंड्रेड परसेंट इरिगेटेड कर दिया है। ये बदलता हरियाणा है जिसको हमको समझना है। ये किसान की तस्वीर और तकदीर बदलने का काम किया है। इंटरेस्ट फ्री एग्रीकल्चरल लोन जो है वो तीन लाख फार्मर्स को तो तीन लाख फार्मर्स को दिया जाएगा, उसकी भी व्यवस्था की गई है। उसी तरीके से ये जब मंडी में जाते हैं तो उनको दस रुपए की थाली भोजन की मिल सके, इसकी भी व्यवस्था की गई है। अगर मैं इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो Delhi Sonipat Panipat regional rapid transport system इसको शुरू कर दिया गया है। और उसी तरीके से भारत का पहला एलिवेटेड रेलवे लाइन वह आपके शहर रोहतक में बनी है, इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। उसी तरीके से हिसार को एयरपोर्ट बनाया गया है, दिल्ली के लिए, जयपुर के लिए, जम्मू के लिए, देहरादून के लिए यहां से एयर सर्विस शुरू हुई है और एक हजार से ज्यादा खेल नर्सरी बनाई गई और हरियाणा स्टार्टअप मिशन को भी प्रारंभ किया गया। अगर मैं महिलाओं की बात करूं तो विवाह शगुन योजना में एनुअल इनकम जो थी उसको एक लाख वन पॉइंट एट लाख तक बढ़ा दिया गया ताकि ज्यादा से ज्यादा हमारी बहनें उसमें कवर हो सके, उस बात को किया गया है। प्रधानमंत्री modi जी ने हरियाणा प्रदेश के लिए टैक्स डिवोल्यूशन में चार गुना बढ़ा दिया और छिहत्तर हजार करोड़ रुपए आपको टैक्स डिवोल्यूशन में हरियाणा को दिए गए। उसी तरीके से ग्रांट्स इन एड में तीन पॉइंट पांच गुना बढ़ा दिया गया, आपको सत्तर हजार करोड़ रुपए उसमें भी दिए गए। स्मार्ट सिटी में फरीदाबाद को और करनाल को एक हजार पंद्रह हजार करोड़ रुपए दिए गए, इसकी भी व्यवस्था की गई है। और जल जीवन मिशन में आपके लिए हर घर को नल दिया जाए, इसकी सुव्यवस्था हरियाणा की सरकार ने किया, जो कहा था वो करके दिया है। आज मुझे खुशी है ये बताते हुए, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, मैं पौने ग्यारह पौने दस बजे अपने घर से निकला हूं और साढ़े ग्यारह बजे मैं रोहतक पहुंच गया हूं। कभी दस साल पहले कल्पना की थी क्या कभी कल्पना की थी? चार घंटे लगते थे। ये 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 फर्क ये फर्क साफ है जिसको हमको समझना चाहिए। आज आई I T Delhi का फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। आपके यहां कैंसर का सेंटर एम्स का एक्सटेंडेड बिल्ड प्रोग्राम वो झज्जर में किया गया है। उसी तरीके से योगा और नेचुरोपैथी झज्जर में खोल दिया गया है। राव इंद्रजीत सिंह साहब यहां बैठे हैं, इनको पता है All India Institute of Medical Sciences आज वो रेवाड़ी में उसका काम शुरू कर दिया गया है। उसी तरीके से मेट्रो का गुड़गांव में पांच हजार चार सौ पचास करोड़ रुपए की लागत से उसका भी स्टोन रख दिया गया है, उसको भी काम को शुरू किया गया है। हीरा में यानी हाईवेज, इंटरनेट, रेलवेज और एयरपोर्ट्स में हम आगे बढ़े हैं। Delhi Mumbai expressway, Delhi Amritsar Katra expressway, Ambala Kotputli corridor, Amritsar Bathinda Jamnagar, ये सारे एक्सप्रेसवे हरियाणा के थ्रू होकर के जा रहे हैं और हरियाणा के जीवन में मूल चूल परिवर्तन करने में बहुत बड़ा योगदान है, अमूल परिवर्तन करने में बहुत बड़ा योगदान है। इसको भी हमको समझना चाहिए। रेलवे में आज आपका इलेक्ट्रिफिकेशन हंड्रेड परसेंट हो गया है। रेलवे का बजट हरियाणा में नाइन टाइम्स बढ़ा दिया गया है। और उसी तरीके से western dedicated freight corridor Rewari से लेकर मदर तक इसका भी बनाने का काम चला है। तो इस तरीके से ऑप्टिकल फाइबर में छह हजार गांव को जोड़ लिया गया, सिक्स थाउजेंड विलेजेस को ये पहुंचा दिया गया है। और हिसार का जैसा मैंने बताया एयरपोर्ट को ऑपरेशनलाइज कर दिया गया है। इसलिए ये मैंने सारी बातें आपके सामने किस लिए बताई, इसलिए पत्रकार बंधु कि जब मैं आकर के आपके सामने हरियाणा का संकल्प पत्र रखता हूं तो आप ये ध्यान में रखिए, जैसा ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा, this is a very serious document and this is the commitment. ये हमारा संकल्प है, ये हमारा कमिटमेंट है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार समयबद्ध तरीके से अगली बार जब आपके पास आएगी तो इन सारे वायदों को पूरा करके आएगी। इस बात को हम ध्यान में रख करके चलें। और इसीलिए हम लोगों ने तय किया है कि सभी महिलाओं को लाडो लक्ष्मी योजना के तहत वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रति माह इक्कीस सौ रुपए का, दो हजार एक सौ रुपए का सहायता प्रदान की जाएगी। उसी तरीके से I M T Kharkhoda के तर्ज पर दस अत्याधुनिक यानी मोस्ट मॉडर्न इंडस्ट्रियल शहर बनाए जाएंगे और पचास हजार से ज्यादा युवा जो आसपास के गांव के होंगे उनको उद्यमियों से बातचीत करके उनको वहां पर रोजगार दिया जाएगा, उनको रोजगार दिया जाएगा, इसकी व्यवस्था की जाएगी। इसी तरीके से चिरायु आयुष्मान में जो आपको पांच लाख रुपए प्रति वर्ष मिलता है उसको दस लाख रुपए कर दिया जाएगा, प्रति वर्ष दस लाख रुपए आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ सत्तर वर्ष से ऊपर के हमारे जो परिवार में लोग होंगे उनको अलग से परिवार के लिए दस लाख रुपए की व्यवस्था की जाएगी। यदि एक हो, दो हो, उनको दस लाख, अब पांच लाख रुपए की व्यवस्था उनके लिए अलग से की जाएगी, यह व्यवस्था की जाएगी। एम एस पी में चौबीस फसलों की एम एस पी जारी रहेगी, उसको जारी रखेंगे। उसी तरीके से हम दो लाख युवाओं को बिना खर्चे के और बिना पर्ची के बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से गरीब का, गांव का बेटा रोजगार लग सके, सरकारी नौकरी देने का काम दो लाख लोगों को देंगे, इसकी हम व्यवस्था करेंगे। उसी तरीके से हम पांच लाख युवाओं को अन्य रोजगार के साधन मुहैया कराएंगे और उसके लिए नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन स्कीम के तहत मासिक रूप से मंथली उनको स्टाइपेंड उपलब्ध कराएंगे और उनको हम पांच लाख युवाओं को हम रोजगार के अवसर पैदा करेंगे। हम शहरी और ग्रामीण इलाके में पांच लाख आवास उपलब्ध कराएंगे, पांच लाख आवास बनेंगे शहरी और ग्रामीण में, ताकि हमारे बी पी एल और हमारे जो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के दायरे में आने वाले लोग हैं उसमें कोई भी व्यक्ति बिना पक्के छत के न रहे, इसकी हम व्यवस्था करेंगे, इसको हम पूरा करेंगे। हम सरकारी अस्पतालों में मुफ्त डायलिसिस की व्यवस्था करेंगे। अब कोई भी हरियाणा का व्यक्ति डायलिसिस की व्यवस्था से बाहर नहीं रहेगा, उसको सरकारी व्यवस्था में डायलिसिस देंगे। और हम सरकारी अस्पताल और प्राइवेट में भी फ्री डायग्नोसिस की सुविधा देंगे, फ्री उसका इलाज की डायग्नोसिस की व्यवस्था करेंगे, इसको भी हम पूरा करेंगे। उसी तरीके से हम ओलंपिक्स के लिए नर्सरीज क्रिएट करेंगे हर एक डिस्ट्रिक्ट में, हर एक डिसिप्लिन के लिए। और हम हर घर गृहिणी योजना के तहत अंत्योदय के बी पी एल परिवारों के लिए पाँच सौ में एल पी जी का सिलेंडर प्रदान करना जारी रखेंगे ताकि बी पी एल और हमारे जो गरीब तबके के लोग हैं उनको पाँच सौ रुपये में सिलेंडर मिल सके, इसकी व्यवस्था करेंगे। कॉलेज जाने वाले हमारी अव्वल बालिका योजना के तहत महिला छात्राओं को हम स्कूटर का स्कूटी का अरेंजमेंट करेंगे, उनको हम स्कूटी देंगे, इसकी हम व्यवस्था करेंगे। एक बहुत महत्वपूर्ण योजना अग्निवीर योजना में हरियाणा सरकार उनको सरकारी नौकरी की गारंटी देगा और उनको सरकारी नौकरी में अग्निवीर योजना में जोड़ेगा। उसी तरीके से के एम पी के साथ साथ ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर का निर्माण पूरा करेंगे और पलवल, झज्जर, बहादुरगढ़, खरखौदा से चंडीगढ़ और मथुरा तक वंदे भारत ट्रेन को शुरू करेंगे, इसको हम पूरा करेंगे। इसी के साथ साथ रैपिड रेल ट्रांसपोर्ट सिस्टम में दिल्ली से पलवल, दिल्ली से धारूहेड़ा, दिल्ली से रोहतक, दिल्ली से पानीपत, इसको भी केंद्र सरकार के सहायता से इसको हम शुरू करवाएंगे। Intercity express metro service Bata Chowk Faridabad से सेक्टर छप्पन गुरुग्राम के लिए इसको भी हम इस सेवा को शुरू करवाएंगे और इसको हम आगे बढ़ाएंगे। उसी तरीके से पिछले पिछड़े हुए छत्तीस बिरादरी, छत्तीस जो हमारी बिरादरियां पिछड़ी हुई हैं, उनके लिए हर एक के लिए अलग से कल्याण बोर्ड बनाएंगे और उनको आर्थिक मदद देकर के उनका कल्याण करने का काम करेंगे, इसकी अलग से हम व्यवस्था करेंगे। हम डी ए और पेंशन का साइंटिफिक फॉर्मूला के आधार पर सामाजिक मानसिक मंथली पेंशन की को वृद्धि करेंगे और इसके लिए भी हमारी हरियाणा सरकार कृत संकल्प रहेगी। और हम जो ओ बी सी के विद्यार्थी हैं उनके लिए मेडिकल और इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त करने के लिए उनको हम पूरी की पूरी स्कॉलरशिप, फुल स्कॉलरशिप देंगे ताकि हमारा कोई बच्चा इससे वंचित ना रह जाए और उसकी पढ़ाई। ओ बी सी, एस सी और एस टी, इन सब के लिए हम ये मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज में हम व्यवस्था करेंगे और उनको पूर्ण स्कॉलरशिप दी जाएगी। हरियाणा के प्रदेश सरकार लोन के दृष्टि से पच्चीस लाख रुपए बैकवर्ड क्लास के एंटरप्रेन्योर्स के लिए एडिशन, मुद्रा स्कीम से एडिशन, एस सी और एस टी को तो मिलता ही है, लेकिन बैकवर्ड क्लास के लिए भी उसको हम जोड़ेंगे और उनको हम एंटरप्रेन्योर्स को मुद्रा स्कीम से अलग से पच्चीस लाख रुपए का उनके मुहैया कराएंगे और उनको हम लोन देंगे और वो इंटरेस्ट फ्री लोन होगा। इस तरीके की हम व्यवस्था करेंगे। हरियाणा को शिक्षा का ग्लोबल education हब बनाएंगे और इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के के मॉडर्न स्किल्स को भी हम उसमें प्रयोग करेंगे और उसको हम लाएंगे। ये जो हमारे अरावली के जंगल हैं, इसको हम दस हजार एकड़ की साउथ हरियाणा में हम इंटरनेशनल लेवल का सफारी बनाएंगे ताकि टूरिज्म को हम अट्रैक्ट कर सकें। इस तरीके के हमारे बीस संकल्प हमने आपके सामने रखे हैं। ये बीस संकल्पों के साथ बाकी आपको मैनिफेस्टो की डिटेल्स मिल जाएगी जिसमें बाकी सारी बातें हैं, लेकिन नॉन स्टॉप हरियाणा। अब हमारे तरफ से तो गाड़ी चलती रहेगी, सिग्नल आप ना डाउन करें इसकी चिंता आपको करनी पड़ेगी। हमारी गाड़ी बिना स्टॉप के चलती रहेगी, यह मैं आपसे निवेदन करने आया हूं और आपसे अपना लाइसेंस रिन्यू कराने के लिए आया हूं। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।